तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसी चीज़ जो आपके चटपटे जीभ को भी शांत करेगा और साथ में आपके सेहत का तो बहुत ही अच्छे से ख्याल रखेगा। बस एक चम्मच रोज़ अगर आप इसे खाते हैं ना तो दुनिया भर की बीमारियों से आप दूर रहेंगे, सच बता रही हूँ। और मज़े की बात ये है कि घर में अगर दाल सब्जी ना रहे ना तो आप इसे रोटी से भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और साथ में चावल से भी खा सकते हैं। हाँ, मुझे अच्छे से पता है कि अभी आप वीडियो स्किप करेंगे और यहाँ से भाग जाएंगे, क्योंकि अच्छी चीज़ें ना बहुत ही कम लोगों को पसंद आती है। नमस्ते इंडिया, शालिनी किचन में आप सभी का स्वागत। तो एकदम चटपटी और सुपर हेल्दी रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप flax seed, जिसे हम तीसी के नाम से भी जानते हैं और इसे अलसी का बीज भी कहा जाता है। अब थोड़ा बहुत इसका फ़ायदा भी जान लीजिए। देखिए, सबसे पहली बात ये आपका जो कोलेस्ट्रॉल होता है ना उसको कंट्रोल करता है। अगर आप थकान थकान सा फील करते हैं, थोड़ा सा काम करके थक जाते हैं, तो ये आपकी एनर्जी लेवल को भी काफ़ी बूस्ट करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटे हो गए हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं, तो आप इसे ज़रूर खाइए, क्योंकि इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में फाइबर होता है जो आपकी कब्ज़ वाली प्रॉब्लम को दूर करता है और डाइजेशन को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है। और इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो ब्रेन को बूस्ट करता है और हार्ट की बीमारियों को भी दूर करता है। तो मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक अच्छे से हमें इसे भून लेना है। जब ये पूरी तरह से भुना जाता है ना तो चटकने की आवाज़ आती है और थोड़ा सा अगर मुंह में लेके आप इसे खाएंगे ना तो ये दांतों में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, मतलब कि आपका जो तीसी है वो अच्छे से भुना गया है। और साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप सफ़ेद वाला तिल, जिसे हम sesame seed बोलते हैं। तो तिल यहाँ पर ऑप्शनल है, आप चाहें तो बस flax seed से ही बना सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा तिल भी डाल के बनाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। इस तिल को भी हम तीसी की तरह ही भूनेंगे, साथ में पंद्रह से बीस सूखी हुई लाल मिर्च भी ले लेंगे और दोनों को साथ में ही भून लेंगे। तो यहाँ पर मिर्च का जो क्वांटिटी है ना आप कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसा भी आपको चटपटा बनाना हो या फिर कम तीखा बनाना हो। तो आज मैं बना रही हूँ दो से तीन चीज़ों से ऐसी चटपटी और हेल्दी चटनी जिसे आप एक बार बना के ना पंद्रह से बीस दिन के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं। और यकीन मानिए ये इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ना, एक बार जब आप बना के खाएंगे ना तभी आपको पता चलेगा। और ये चटपटी चटनी बचपन में मैं अपने नानी के हाथों से बना हुआ खाई थी और इतने सालों बाद मैं खुद से ट्राई करके बना रही हूँ। और ये रेसिपी जब मैं बना रही थी तो नानी से पूछ पूछ के बना रही थी, तो ये मेरी नानी का सीक्रेट रेसिपी है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद हम इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे और उसको हम दरदरा पीस लेंगे। तो आप छोटे वाले ग्राइंडर जार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे ना बड़े वाले जार का इस्तेमाल किया और सारा मैं एक ही बार डाल दूंगी इसमें। अब स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देना है। तो दो छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाला है। और इसका पाउडर बनाते टाइम मिक्सर को लगातार नहीं चलाना है, ब्रेक लगा लगा के इसको चलाना है। तो आप चाहें तो इसका एकदम फाइन पाउडर बना के भी तैयार कर सकते हैं या फिर आप इसे दरदरा भी रख सकते हैं। अब मैंने दो गांठ लहसुन लिया है, उसको भी डाल के हम ऐसे ही पीस लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे। तो लहसुन को बाद में ही डालिएगा, पहले नहीं डालना है। तो नानी जब भी इस चटनी को बनाती थी तो वो ग्राइंडर जार में नहीं, खलबट्टे में कूट कूट के इसका पाउडर बनाती थी, जिससे इसका चटनी का जो स्वाद है ना और भी ज़्यादा बढ़ के आता था। देखिए ये हंड्रेड परसेंट सही बात है, चटनी हो या मसाला, ग्राइंडर जार से ज़्यादा स्वाद आता है सिलबट्टे और खलबट्टे में। सही बोल रही हूँ कि नहीं, ये तो आप लोग खुद एक्सपीरियंस किए होंगे, कभी सिलबट्टे पे भी बना के खाए होंगे, कभी ग्राइंडर जार वाला भी बना के खाए होंगे। दोनों के टेस्ट में डिफरेंस तो आ ही जाता है। सिलबट्टे वाला जो चटनी होता है वो और भी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। और इस चटनी को आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए और 20 से 25 दिन तक आराम से खाते रहिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक बार बनाएं और 2-3 महीने तक आराम से खाएं तो आप इसको हल्का सा ना धूप में सुखा दीजिए, क्योंकि इसमें जो लहसुन है ना वही जल्दी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। वैसे ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि 20 से 25 दिन तक तो बचेगा ही नहीं, उससे पहले ही ख़त्म हो जाएगा। मैं तो इसीलिए ज़्यादा बनाई हूँ ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक खा सकूँ। और एक टाइम लेके बैठती हूँ ना तो कम से कम 3 से 4 चम्मच तो मैं खा ही जाती हूँ। तो इस चटनी को आप रोटी के साथ खाइए या फिर दाल चावल के साथ खाइए। मुझे ना सिंपल प्लेन चावल के साथ थोड़ा सा घी और ये ड्राई चटनी बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है खा के, सच बता रही हूँ। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा इस चटनी को।